प्यार प्यार प्यार, क्या है प्यार? देखो यार, मुझे नहीं पता, मैं कोई लव गुरु नहीं हूँ या मैंने इसमें कोई पीएचडी नहीं कर रखी कि प्यार की परिभाषा मैं समझा पाऊँ। खैर, ये वाली जो मूवी है इसको समझाने की कोशिश करती है कि प्यार है क्या। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं the half of it movie के बारे में, जिसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया, एलिस वू ने। और जब मैंने इनके बारे में सर्च किया तो मुझे पता चला कि ये एक गे है। देखो, मैं कोई आपत्ति नहीं जता रहा हूँ कि वो गे हैं या कुछ भी है, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ, ये मूवी के पर्सपेक्टिव से बताना ज़रूरी है। इस चीज़ को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, अगर मैं कोई मूवी डायरेक्ट या राइट करूँगा तो मैं अपनी आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग उस मूवी को मतलब बनाऊँगा। जैसे कि मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ तो देशभक्ति वाली मूवी, अपने कल्चर को प्रमोट करने वाली मूवी, तो ये वाली मूवी है जो मैं बनाना पसंद करूँगा। वैसे ही एलिस वू जो एक गे हैं तो वो अपने पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग ऐसी मूवी बनाएंगे जिसके अंदर वो ये समझाने की कोशिश करेंगे कि प्यार की कोई सीमा नहीं होती, ना ही उसका कोई जेंडर होता है। चलो अब इसकी कहानी पर आते हैं। एक लड़की है एली चू, जो चीन से है बट वो अमेरिका में अपने पिता के साथ रहती है और वो बहुत ज़्यादा समझदार, मतलब बहुत ज़्यादा वो बुक पढ़ती है। तो एक उसी के स्कूल में पढ़ने वाला लड़का पॉल उसे कहता है कि उसके लिए वो एक लव लेटर लिख दे, क्योंकि उसे एक एस्टर नाम की एक लड़की से प्यार है। तो जब एली चू इस चीज़ के लिए मान जाती है कि भी वो पॉल की तरफ से एस्टर को एक लव लेटर लिखेगी जिससे एस्टर पॉल को हाँ कहते हैं, तो इस कन्वर्सेशन के दौरान जब उसे वो लेटर लिखती है, जब उसका रिप्लाई आता है, तो ये जब कन्वर्सेशन स्टार्ट होती है एली के एली और एस्टर के बीच में, तब एली को पता चलता है कि एस्टर कितनी इंटेलेक्चुअल है, कैसी वो बात करती है, कैसी वो रहती है। तो इन दोनों के बीच में जो एक बॉन्डिंग बन जाती है, जबकि एस्टर को पता नहीं होता कि दूसरी साइड कौन है। तो एली जो है वो एस्टर को पसंद करने लग जाती है और यही मूवी में दिखाया गया है कि एली जो है अब अपनी बात, दिल की बात एस्टर को कैसे कहती है। इस मूवी की जो एंडिंग है, सच में यार जो मैंने सोची थी वैसी बिल्कुल नहीं हुई। देखो यार, हर इंसान को अधिकार है, वो जैसे जीना चाहे वो जी सकता है। इस मूवी का स्क्रीन प्ले मुझे बहुत पसंद आया और साथ ही साथ इसके अंदर जो एक्टिंग जो थी वो सबसे ज़बरदस्त मुझे लगी और इसके अंदर कॉमेडी जो डाली गई थी, कसम से यार वो काफ़ी जगह तो बहुत ज़्यादा हंसाने वाली थी। और ये मूवी ये बताने की कोशिश करती है कि प्यार की कोई सीमा नहीं होती, ना ही उसका कोई जेंडर होता है। तो लोगों को ये बताने की कोशिश कर रही है कि अपने जो सोच है उसको ओपन करने की ज़रूरत है और एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी को अपनाने की ज़रूरत है। बेशक ये मूवी एलजीबीटी कम्युनिटी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। लास्ट में बस यही कहूँगा कि लोगों को और ज़्यादा अपनी सोच को व्यापक, यानी मैं क्या कह रहा हूँ टीटू यार, इतनी हिंदी क्यों डालता है यार हर लाइन में।
मतलब लोगों को अपनी सोच को, सोच का दायरा जो है वो बड़ा करना होगा। एलजीबीटी कम्युनिटी जो अपने हक के लिए बहुत टाइम से जो लड़ती आ रही है उनको स्वीकार करना होगा। और साथ ही साथ एलजीबीटी क्यू कम्युनिटी को भी एक बात कहना चाहूँगा कि अपने हक के लिए लड़ना अच्छी बात है, हर किसी को अपने हक के लिए खड़ा होना चाहिए, उसके लिए लड़ना चाहिए। लेकिन काफ़ी सारे लोग जो भारत की बात कर रहा हूँ, जो भारत में जो L G B T Q community के जो लोग हैं वो अपने हक के लिए जो प्रोटेस्ट करते हैं, तो उन प्रोटेस्ट का फ़ायदा उठाकर कुछ लोग कैसे देश विरोधी नारे लगाते हैं, कैसे एक रिलीजन को टारगेट करते हैं, तो उस चीज़ को हैंडल करना होगा। वो L G B T Q community की ही जिम्मेदारी है कि अपने प्रोटेस्ट को वो गंदा ना होने दें। बाकी मूवी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी और मैं यही कहूँगा कि इस मूवी को जब आप मूवी देखोगे, बेशक इस मूवी को आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो और ये रिलैक्स करने वाली मूवी है। इससे पहले भी मैं एक वीडियो में बात कर चुका हूँ, जो मूवी थी फील द बीट, उसके अंदर रिलैक्स वाली बात कर चुका हूँ। बट क्या करूँ यार, जैसी मूवी है उसके अकॉर्डिंग तो बोल बनते ही हैं, निकलते ही हैं अपने आप। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा सेवन आउट ऑफ टेन स्टार। अगर किसी ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर देखो। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।